नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी लोगों का। दोस्तों आप सभी लोगों का करंट अफेयर आज का देखा है तो सेट नंबर आपका टू है। इसके पहले का भी आपका यहाँ पे सेट नंबर वन अपलोड कर दिया गया था। आज का जो वीडियो होने वाला है ये आपका दिसंबर दो हज़ार बीस से लेकर के एक नवंबर दो हज़ार इक्कीस तक है। ये आपका वार्षिकांक करंट अफेयर जो अभी निकाला गया है आपका अपडेटेड है करंट अफेयर नवंबर तक है आपका। इसमें इसमें आपको वन लाइनर भी देखने को मिल जाएगा और इसमें आपको करीबन 802 क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा जो आपका नया करंट अफेयर एमसीक्यूज फॉर्म में बनाया गया है। ठीक है, तो इसको आप शुरू से अंत तक देखिएगा। पहला भी वीडियो अपलोड कर दिया गया है, अगर आप नहीं देखे हैं तो उसको जरूर देखिएगा, प्लेलिस्ट में बनाया हुआ है। तो चलिए हम आज का पहला प्रश्न क्या है इसको हम देख लेते हैं, यानी क्वेश्चन नंबर 101 से हम देखेंगे। बोला गया है कि हाल ही में टी ट्वेंटी क्रिकेट में दस हज़ार रन बनाने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बन गए हैं? चलिए बताइएगा इसका सही आंसर आपका क्या होगा। तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए विराट कोहली हो जाएगा। क्या हो जाएगा? विराट कोहली। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किस राज्य की सोजत मेहंदी को जीआई टैग प्रदान किया गया है? जीआई टैग सोजत मेहंदी, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी राजस्थान हो जाएगा। क्या हो जाएगा? राजस्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुजरात विधानसभा की पहली महिला स्पीकर कौन बनी है? गुजरात विधानसभा की, तो याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं, आपका हो जाएगा ऑप्शन सी यानी नीमाबेन आचार्य हो जाएगा। नीमाबेन आचार्य सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सौवीं ग्रांड प्रिक्स जीतने वाले पहले फार्मूला वन ड्राइवर कौन बन गए हैं? तो सही आंसर आपका हो जाएगा आपका लुइस हैमिल्टन। क्या हो जाएगा? लुइस हैमिल्टन आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में कर्नाटक विधानसभा द्वारा वर्ष 2020-21 का सर्वश्रेष्ठ विधायक पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? तो ये किसको प्रदान किया गया है? तो याद रखिएगा वी एस येदियुरप्पा को प्रदान किया गया है, जो कि 105 का ए आपका सही आंसर हो जाएगा। विश्व तीरंदाजी चैंपियनशिप 2021 किस देश में आयोजित की गई है? तो इसका आंसर भूलिएगा नहीं, आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी अमेरिका। क्या हो जाएगा? अमेरिका। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में बंगाल की खाड़ी में उठे चक्रवाती तूफान गुलाब का नाम किस देश ने दिया है? गुलाब का नाम किस देश ने दिया है? तो याद रखिएगा आपका पाकिस्तान के द्वारा यह नाम दिया गया है। बी सही आंसर हो जाएगा। हाल ही में किस राज्य सरकार ने स्वास्थ्य देखभाल आपके द्वार योजना का शुरुआत या फिर शुभारंभ किया है? स्वास्थ्य देखभाल आपके द्वार, तो सही आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन डी तमिलनाडु। क्या हो जाएगा? तमिलनाडु आपका सही आंसर हो जाएगा। हाल ही में कौन महिलाओं के बहुमत वाली संसद चुनने वाला यूरोप का पहला देश बन गया है? यूरोप का पहला देश बन गया है तो आपका आइसलैंड। क्या हो जाएगा? आइसलैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किस राज्य में दुनिया का सबसे ऊंचा इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग स्टेशन स्थापित किया गया है? इलेक्ट्रिक चार इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग स्टेशन स्थापित किया गया है तो ये आपका किया गया है हिमाचल प्रदेश में। क्या हो जाएगा? हिमाचल प्रदेश में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हुरुन ग्लोबल 500 सबसे मूल्यवान कंपनियों की सूची में 2021 के अनुसार दुनिया का सबसे मूल्यवान कंपनी कौन सी बन गई है? तो यहाँ पे मूल्यवान कंपनी बन गया है आपका ऑप्शन ए एप्पल। क्या हो जाएगा? एप्पल हो जाएगा, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पर ऑप्शन आपका नीचे दिया गया है कि पंडित दीनदयाल उपाध्याय की जयंती को देश भर में किस दिवस के रूप में मनाया गया है? तो ये कौन से रूप में मनाया गया है? तो याद रखिएगा अंत्योदय दिवस हो जाएगा, ए आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देख लेते हैं। अगला प्रश्न क्या है कि 25 25 सितंबर 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संयुक्त राष्ट्र महासभा के सत्र को संबोधित किया है। तो सही आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन बी छिहत्तरवें। क्या हो जाएगा? सेवेंटी सिक्सवें हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किस राज्य की नागा खीरा को जीआई टैग प्रदान दिया गया है? तो नागा खीरा याद रखिएगा आपका हो जाएगा नागालैंड, नागा खीरा नागालैंड, तो भूलिएगा नहीं, आपका ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका 115, कहता है कि एफ एस एस ए आई द्वारा जारी राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2020-21 में भारत के बड़े राज्यों में कौन सा राज्य शीर्ष पायदान पर रहा है? तो शीर्ष पायदान पर रहा है तो याद रखिएगा ऑप्शन आपका ए हो जाएगा गुजरात। क्या हो जाएगा? गुजरात सही आंसर हो जाएगा। हाल ही में चर्चित पुस्तक 400 डेज के लेखक कौन है? तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी चेतन भगत। क्या हो जाएगा? चेतन भगत आपका सही आंसर हो जाएगा। हाल ही में भारत ने सी दो सौ पंचानवे एम डब्ल्यू मॉडल के छप्पन परिवहन विमान खरीदने के लिए स्पेन के किस कंपनी के साथ समझौता किया है? तो याद रखिएगा सही आंसर आपका हो जाएगा option B airbase defence and space, सही आंसर आपका यहाँ पे बी हो जाएगा। भारत के किस जल विद्युत परियोजना को 2021 I H blue planet पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है? तो करेक्ट आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा तीस्ता वी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? तीस्ता वी. नेक्स्ट क्वेश्चन के 24 सितंबर 2021 को लेह में 5 दिवसीय प्रथम हिमालय फिल्म महोत्सव का उद्घाटन किसने किया है? तो ये उद्घाटन याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं, आपका अरुणा अनुराग ठाकुर के द्वारा किया गया है। ऑप्शन आपका डी सही आंसर हो जाएगा। हाल ही में भारत सरकार ने किस नाम से एक परिसंपत्ति प्रबंध कंपनी की स्थापना की है? तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा I D R C L, I D R C L हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। 24 सितंबर 2021 को seafarers at the score of shipping future theme के साथ कौन सा दिवस मनाया गया है? तो यह आपका मनाया गया है, याद रखिएगा, विश्व समुद्री दिवस, विश्व समुद्री दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय सेना द्वारा 26 से 29 सितंबर 2021 तक विजय सांस्कृतिक महोत्सव का आयोजन कहां पर किया गया है? तो यह आपका कहां पर किया गया है? तो याद रखिएगा कोलकाता में किया गया है। ऑप्शन आपका ए सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देख लेते हैं कि हाल ही में संयुक्त राष्ट्र ने अफगानिस्तान में दवाएं एवं चिकित्सा आपूर्ति के लिए कितनी राशि यानी कितनी धनराशि की आपातकालीन कोष जारी किया है?
तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा 45 मिलियन डॉलर। 45 मिलियन डॉलर आपका सही आंसर हो जाएगा। भारतीय सेना प्रतिवर्ष किस दिन को हैफा दिवस के रूप में मनाती है? तो हैफा दिवस के रूप में मनाती है तो आपका 23 सितंबर, क्या हो जाएगा? 23 सितंबर हो जाएगा। हाल ही में भारत के किस समुद्री तट को ब्लू फ्लैग प्रमाणीकरण से प्रस्तुत यानी पुरस्कृत किया है? तो इसका आंसर याद रखिएगा उपरोक्त दोनों हो जाएगा, यानी कोवलम तट तमिलनाडु और ईडन तट पुदुचेरी हो जाएगा। तो इस प्रकार से इसका आंसर आपका यहाँ पे सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संयुक्त राष्ट्र के सतत विकास लक्ष्यों के लिए Bill and Melinda Gates Foundation का चेयर यानी चेंज मेकर अवार्ड 2021 किसे मिला है? चेंज मेकर अवार्ड 2021 ये किसको दिया गया है? तो याद रखिएगा आपका ऑप्शन सी हो जाएगा फेरोज फैजा बीथर, फेरोज फैजा बीथर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वर्ष 2022 में शीतकालीन ओलंपिक और पैरालंपिक खेल कहां पर आयोजित होंगे? ये कहां पर आयोजित होंगे? तो याद रखिएगा ये आपका बीजिंग यानी चीन चीन में हो जाएगा। ऑप्शन आपका ए उत्तर हो जाएगा। हाल ही में किस भारतीय क्रिकेटर को आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप 2021 के पुरुष टीम के मेंटर के रूप में नामित किया गया है? तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा महेंद्र सिंह धोनी। क्या हो जाएगा? सी सही आंसर हो जाएगा। विश्व गुलाब दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो विश्व गुलाब दिवस जो है ये आपका 22 सितंबर को मनाया जाता है। ऑप्शन आपका बी सही आंसर हो जाएगा। भारतीय वायुसेना के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये किसको नियुक्त किया गया है? तो बी आर चौधरी को नियुक्त किया गया है। ऑप्शन आपका यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा। बीस हजार अंतर्राष्ट्रीय रन बनाने वाली दुनिया की पहली क्रिकेटर कौन बन गई है? तो दुनिया की पहली क्रिकेटर का नाम याद रखिएगा मिताली राज, जो कि बीस हजार अंतर्राष्ट्रीय में रन बनाने वाली पहली क्रिकेटर बनी है। तिहत्तरवें प्राइम टाइम एमी अवार्ड्स में किस टीवी सीरीज ने आउटस्टैंडिंग ड्रामा सीरीज का अवार्ड जीता है? तो ये जीता गया है आपका the crown. क्या हो जाएगा? ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय वायुसेना ने किस देश से 24 सेकेंड हैंड मिराज 24 सेकेंड हैंड मिराज 2000 लड़ाकू विमान खरीदने के लिए 27 मिलियन यूरो अनुबंध पर हस्ताक्षर किए हैं? तो करेक्ट आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा, याद रखिएगा फ्रांस हो जाएगा। क्या हो जाएगा? फ्रांस सही आंसर हो जाएगा। हाल ही में भारत और किस देश के बीच समुद्री शक्ति शक्ति अभ्यास का तीसरा संस्करण सुंडा जलडमरू मध्य में शुरू हुआ है? तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी इंडोनेशिया। क्या हो जाएगा? इंडोनेशिया आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। हाल ही में एससीओ देश के संयुक्त आतंकवाद विरोधी अभ्यास शांतिपूर्ण मिशन 2021 के छठे संस्करण की मेजबानी किस देश के द्वारा की गई है? तो ये किया गया है आपका रूस के द्वारा। क्या हो जाएगा? रूस आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस देश के कंबरे बिएजा कंपरे बिएजा ज्वालामुखी में भयंकर विस्फोट हुआ है?
तो याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा स्पेन। क्या हो जाएगा? स्पेन आपका सही आंसर हो जाएगा। हाल ही में भारत नेपाल के मध्य संयुक्त सैन्य अभ्यास सूर्य किरण का पंद्रहवां संस्करण कहाँ में आयोजित किया गया है? तो सूर्य किरण आप सभी को पता ही होगा, ये आपका हो जाएगा option B Pithoragarh Uttarakhand. Option आपका यहाँ पे बी हो जाएगा। हाल ही में जारी वैश्विक नवाचार सूचकांक 2021 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो भारत को देखा जाए तो ये छियालीसवां स्थान प्राप्त हुआ है, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। हाल ही में किस राज्य के छिंदवाड़ा विश्वविद्यालय का नाम बदल करके राजा शंकर शाह विश्वविद्यालय किया गया है? तो इसका आंसर याद रखिएगा, आपका मध्य प्रदेश हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। हाल ही में चरणजीत सिंह चन्नी पंजाब के कौन से मुख्यमंत्री बने हैं? तो 40 का हो जाएगा, यानी 140 का ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, सोलहवां। क्या हो जाएगा? सोलहवें। हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किसे राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार 2020 प्रदान किया है? तो इसका आंसर याद रखिएगा, आपका ब्रिगेडियर एस वी सरस्वती हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किस राज्य के हाथी मिर्च और तमेंगलोंग संतरा को जीआई टैग प्रदान किया गया है? तो करेक्ट आंसर आपका यहाँ पे 142 का हो जाएगा मणिपुर। क्या हो जाएगा? मणिपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में भारत के सत्तरवें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो सत्तरवें ग्रैंड मास्टर याद रखिएगा, आंसर आप भूलिएगा नहीं, राजा ऋषि यानी राजा ऋत्विक हो जाएगा, ऑप्शन आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा? तो सी हो जाएगा। हाल ही में 112 आकांक्षी जिलों में कक्षा 6 से 12 के छात्रों को मुफ्त शिक्षा प्रदान करने के लिए नीति आयोग ने किसके साथ साझेदारी किया है? तो ये किसके साथ साझेदारी किया गया है? तो आपका बायजूस के साथ किया गया है, ए आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बोला गया है कि 18 सितंबर को किसके द्वारा मध्य प्रदेश के जबलपुर में उज्ज्वला 2.0 योजना की शुरुआत किया गया है? तो आप सभी लोग याद रखिएगा, आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए अमित शाह हो जाएगा। क्या हो जाएगा? अमित शाह। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, बोला गया है कि हाल ही में किस संस्था ने कुम्हारों को आत्मनिर्भर बनाने के लिए स्पिन स्पिन योजना की शुरुआत किया है? तो सही आंसर आपका हो जाएगा खादी और ग्रामोद्योग योजना। ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा? तो डी सही आंसर हो जाएगा। हाल ही में कौन सा देश शंघाई सहयोग संगठन का नौवां सदस्य देश बन गया है? तो ये आपका बन गया है कौन? तो ईरान बन गया है, याद रखिएगा ईरान। चलिए आगे देख लेते हैं। बोला गया कि हाल ही में दो बार ओलंपिक स्वर्ण पदक जीतने, सॉरी एक बार फिर से देखते हैं कि हाल ही में दो बार ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता यूरी संडिक का निधन हो गया है, वह किस देश के थे? तो याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं, अच्छा प्रश्न है आपका, रूस हो जाएगा, सी आपका उत्तर हो जाएगा। किस देश की अध्यक्षता में शंघाई सहयोग परिषद यानी एससीओ की राष्ट्राध्यक्षों की इक्कीसवीं बैठक आयोजित की गई है?
तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी तजाकिस्तान। क्या हो जाएगा? तजाकिस्तान आपका सही आंसर हो जाएगा। सत्रह सितंबर को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किस राज्य विधानसभा के विशेष सत्र को संबोधित किया है? तो आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी हिमाचल प्रदेश। क्या हो जाएगा? हिमाचल प्रदेश। हाल ही में किस राज्य सरकार ने ईवी रामासामी की एक जयंती को सामाजिक न्याय दिवस के रूप में मनाया है? तो सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी तमिलनाडु। क्या हो जाएगा? तमिलनाडु। हाल ही में अगस्त 2021 के लिए जिसे ICC women's player of the month के रूप में, यानी मंथ के विजेता के रूप में चुना गया है, तो उनका नाम याद रखिएगा आप सभी लोग, आपका हो जाएगा ऑप्शन डी एमियर रिचर्डसन हो जाएगा, ऑप्शन आपका यहाँ पे डी हो जाएगा। हाल ही में नोवाक जोकोविच ने किस ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट में पुरुष एकल का खिताब जीता है? तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा उपरोक्त तो सभी हो जाएगा, ऑस्ट्रेलियन ओपन हो जाएगा, फ्रेंच ओपन हो जाएगा और आपका विंबलडन ओपन हो जाएगा। तो याद रखिएगा तीनों आपका सही आंसर हो जाएगा। हाल ही में किस देश ने सभी क्रिप्टो करेंसी लेन देन को अवैध घोषित कर दिया है? तो ये किसने कर दिया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी चाइना ने ये कर दिया है। आगे देखते हैं, बोला गया है कि हाल ही में उद्योग जगत में उल्लेखनीय योगदान हेतु किसे रामकृष्ण बजाज मेमोरियल ग्लोबल पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो सही आंसर आपका हो जाएगा आपका ऑप्शन डी गौतम अडानी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? Gautam Adani. Next question, Hindu University of America ने किस अभिनेता को हिंदू अध्ययन में डायरेक्ट यानी डायरेक्ट की मानद, एक सेकेंड, हाँ डाय माफ कीजिएगा, डॉक्टरेट की मानद उपाधि प्रदान किया है। डॉक्टरेट की मानद उपाधि प्रदान की है, तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी अनुपम खेर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? अनुपम खेर। अगला प्रश्न है कि आम आदमी पार्टी ने किस राज्य में सेल्फी विद टेम्पल अभियान की शुरुआत किया है? तो ये किया गया है आपका ऑप्शन ए उत्तराखंड। क्या हो जाएगा? उत्तराखंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व ओजोन दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो ओजोन दिवस सभी को पता है ये आपका कौन से तारीख को मनाया जाता है, तो आपका 16 सितंबर को मनाया जाता है। ये आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि हाल में यूएस ओपन 2021 का पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो ये जो खिताब जीता गया है डैनियल मेदवेदेव के द्वारा जीता गया है, ऑप्शन आपका बी उत्तर हो जाएगा। देश के उच्च शिक्षण संस्थानों में किस संस्थान को लगातार तीसरी बार देश का सर्वश्रेष्ठ संस्थान चुना गया है? तो सही आंसर आपका हो जाएगा आईआईटी मद्रास। क्या हो जाएगा? आईआईटी मद्रास। अगला प्रश्न है कि हाल ही में बीआरओ सड़क निर्माण कंपनी की कमान संभालने वाली प्रथम महिला सैन्य अधिकारी कौन बन गई है? तो ये कौन बन गई है? तो याद रखिएगा आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी आईना राणा। क्या हो जाएगा? आईना राणा। अगर आपको pdf पूरा बुक का Download करना है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से पूरा बुक को ही Download कर पाएंगे। उसमें आपको आठ से mcq भी मिल जाएगा, प्लस आपका शुरू से जो आपका पॉइंट दिया होता है वो भी आपको कवर किया गया है। चलिए, हाल ही में फेसबुक इंडिया के पब्लिक पॉलिसी डायरेक्टर कौन बने हैं? तो सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी राजीव अग्रवाल। क्या हो जाएगा? राजीव अग्रवाल।
अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने कैटली मछली को राज्य मछली घोषित किया है? केटली मछली को। तो इस प्रकार से इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी सिक्किम हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सिक्किम। हाल ही में किस भारतीय खिलाड़ी ने एशियाई स्नूकर चैंपियनशिप 2021 का खिताब जीत लिया है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी पंकज आडवाणी। क्या हो जाएगा? पंकज आडवाणी। हाल ही में किस पुरुष खिलाड़ी को अलग सॉरी हाल ही में किस पुरुष खिलाड़ी को अगस्त 2021 माह के लिए ICC player of the month का अवार्ड दिया गया है? तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी जो रूट। क्या हो जाएगा? जो रूट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किसे वर्ष 2021 का स्वामी ब्रह्मानंद पुरस्कार दिया गया है? तो ये जो पुरस्कार दिया गया है आनंद कुमार को। क्या हो जाएगा? आनंद कुमार, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में दुबई का गोल्डन वीजा पाने वाले पहले गोल्फ खिलाड़ी कौन बन गए हैं? तो इसका आंसर आप देखा जाए तो आपका जी जीव मिल्खा हो जाएगा, जो कि ऑप्शन आपका यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में भारत के किस शहर में हाईवे पर भारत की पहली आपातकालीन लैंडिंग सुविधा का उद्घाटन हुआ है? तो इसका आंसर याद रखिएगा आपका ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, बाड़मेर राजस्थान हो जाएगा, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने पेड़ों को बचाने के लिए प्राणवायु देवता पेंशन योजना शुरू किया है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए हरियाणा हो जाएगा। क्या हो जाएगा? हरियाणा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में कौन पहले भारतीय मूल के व्यक्ति ऑस्ट्रेलियाई सुप्रीम कोर्ट के जज बने हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका हेमंत धनजी, हेमंत धनजी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में संपन्न हुए टोक्यो ओलंपिक 2020 खेलों में भारत ने कुल कितने पदक जीते थे? तो टोक्यो ओलंपिक का सभी को पता होगा, ये भारत के द्वारा जीता गया था, याद रखिएगा। यहाँ पर बोला गया कि हाल ही में संपन्न हुए टोक्यो पैरालंपिक, पैरालंपिक का बोला गया है, तो इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन सी उन्नीस हो जाएगा, ठीक है। और टोक्यो ओलंपिक का तो याद ही होगा, उसमें बताइएगा कितना जीता था, जीता गया था। हाल ही में दो पैरालंपिक मेडल जीत, जीने, मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला एथलीट कौन बनी है? तो एक सौ बहत्तर का आपका हो जाएगा ऑप्शन बी अवनी लेखारा। क्या हो जाएगा? अवनी लेखारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में लद्दाख प्रशासन के, प्रशासन ने किसे अपना राज्य पशु घोषित किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हिम तेंदुआ। क्या हो जाएगा? हिम तेंदुआ। कोयला खदान में काम करने वाली भारत की पहली महिला इंजीनियर कौन बनी है? तो सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी आकांक्षा कुमारी। क्या हो जाएगा? आकांक्षा कुमारी। हाल ही में भारत के सबसे ऊंचे एयर प्यूरीफायर टावर का निर्माण कहाँ पर किया गया है? तो ये आपका कहाँ पर किया गया है तो नोट डाउन कर सकते हैं, आपका चंडीगढ़ में किया गया है। ऑप्शन आपका यहाँ पे भी हो जाएगा। 9 सितंबर 2021 को किसकी अध्यक्षता में तेरहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2021 का आयोजन किया गया है?
तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, भारत हो जाएगा, याद रखिएगा। हाल ही में भारत का पहला परमाणु मिसाइल ट्रैकिंग जहाज का विशाखापट्टनम में परीक्षण किया गया है। इस जहाज का नाम क्या है? तो इस जहाज का नाम याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं, आईएनएस ध्रुव। क्या हो जाएगा? आईएनएस ध्रुव हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तमिलनाडु सरकार ने 11 सितंबर को किसकी पुण्यतिथि को महाकवि दिवस के रूप में मनाने की घोषणा किया है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, सुब्रमण्यम भारती। सुब्रमण्यम भारती हो जाएगा। भारत की सबसे बड़ी ओपन एयर फर्नरी का निर्माण कहां पर किया गया है? ओपन एयर फर्नरी, तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी, उत्तराखंड में। कहां पर? उत्तराखंड में। हाल ही में छात्रों की भाषा संबंधित बाधा को दूर करने के लिए किस संस्थान द्वारा प्रोजेक्ट उड़ान को लॉन्च किया गया है? प्रोजेक्ट उड़ान, तो इसका आंसर याद रखिएगा आईआईटी बॉम्बे हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। हाल ही में बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास जैबरेट 2021 का आयोजन किस देश में किया गया है? तो ये आपका किया गया है, याद रखिएगा, रूस में। क्या हो जाएगा? रूस आपका सही आंसर हो जाएगा। केंद्रीय पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किए गए प्राण पोर्टल का संबंध किससे है? तो प्राण पोर्टल याद रखिएगा आपका हो जाएगा आंसर ऑप्शन सी, वायु प्रदूषण के नियमन से। क्या हो जाएगा? ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा बाजरा मिशन की शुरुआत किया गया है? तो मैंने आपको बताया था बाजरा मिशन, इसका सही आंसर आपका हो जाएगा छत्तीसगढ़। क्या हो जाएगा? छत्तीसगढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किस लेखिका को उनके उपन्यास पिरानेसी के लिए फिक्शन 2021 महिला पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो आंसर याद रखिएगा आपका सुजैना क्लार्क हो जाएगा, ऑप्शन आपका यहाँ पे डी हो जाएगा। हाल ही में किस देश ने हवा से कार्बन डाइऑक्साइड सोखने वाला दुनिया का सबसे बड़ा संयंत्र यानी ओरका संयंत्र स्थापित किया? बस आपको याद रखना है कि ओरका संयंत्र जो है ये किसके द्वारा स्थापित किया गया है, तो इसका आंसर याद रखिएगा आइसलैंड, ओरका संयंत्र आइसलैंड। निम्नलिखित में से किस संस्था द्वारा हाल ही में शून्य अभियान की शुरुआत की गई है? शून्य अभियान, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी नीति आयोग। क्या हो जाएगा? नीति आयोग। टाइम्स पत्रिका द्वारा 2021 के 100 प्रभावशाली लोगों की सूची में निम्नलिखित में से कौन आपका शामिल नहीं है? तो कौन इसमें आपका यहाँ पे शामिल नहीं है? तो आपका हो जाएगा मुकेश अंबानी। क्या हो जाएगा? मुकेश अंबानी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किस कंपनी ने जमशेदपुर में भारत का पहला कार्बन कैप्चर संयंत्र स्थापित किया है? तो इसका सही आंसर देखा जाए तो आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, यानी टाटा स्टील हो जाएगा। क्या हो जाएगा? टाटा स्टील। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने अपने नागरिकों को मुफ्त में पानी मुहैया कराने के लिए घोषणा किया है? तो ये किसके द्वारा किया गया है? तो याद रखिएगा गोवा के द्वारा किया गया है। ऑप्शन आपका यहाँ पे डी हो जाएगा। हाल ही में किस राज्य में डुगोंग के लिए भारत का पहला संरक्षण रिजर्व, याद रखिएगा, स्थापित करने की घोषणा की गई है? तो सही आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन डी तमिलनाडु। क्या हो जाएगा? तमिलनाडु।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में कौन सा देश प्लास्टिक समझौता शुरू करने वाला पहला एशियाई देश बन गया है? तो ये आपका कौन सा बन गया है? तो ये आपका बन गया है भारत। क्या हो जाएगा? भारत आपका सही आंसर हो जाएगा। हाल ही में समुद्री सहयोग बढ़ाने के लिए भारत और अल्जीरिया के मध्य आयोजित पहले नौसैनिक अभ्यास में भारत के किस जहाज ने भाग लिया है? तो भारत के देखा जाए तो आईएनएस तबर ने भाग लिया है, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। हाल ही में योग ब्रेक ऐप को किस मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया है? तो उसका नाम याद रखिएगा, योग ब्रेक है जो ये आपका आयुष मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया है, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। हाल ही में भारत ने किस देश के साथ नौसैनिक अभ्यास सिम्बैक्स का अट्ठाईसवां संस्करण किया है? तो सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी सिंगापुर। क्या हो जाएगा? सिंगापुर। हाल ही में इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? तो ये कौन बनी है पहली महिला अध्यक्ष? तो आपका वार्तिका शुक्ला, वार्तिका शुक्ला। हाल ही में विकसित भारत के पहले quantum computer simulator tool kit का नाम क्या है? तो इसका नाम याद रखिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपका क्यूसीम हो जाएगा। क्या हो जाएगा? क्यूसीम। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोविड नाइन्टीन टीके की खोज महत्वपूर्ण भूमिका निभाने हेतु बांग्लादेश के किस वैज्ञानिक को रेमन मैग्सेसे पुरस्कार दो हज़ार इक्कीस प्रदान किया गया है? तो ये प्रदान किया गया है आपका फिरदौसी कादरी, फिरदौसी कादरी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किस व्यक्ति की जयंती पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक सौ पच्चीस रुपये का स्मारक सिक्का जारी किया है? तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा अंठानवे का, याद रखिएगा, इसका हो जाएगा आपका स्वामी प्रभुपाद हो जाएगा, ऑप्शन आपका यहाँ पे डी सही आंसर हो जाता है। चलिए आगे देख लेते हैं अगला क्वेश्चन क्या कहता है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने वर्ष दो हज़ार तीस तक सौ परसेंट साक्षरता प्राप्त करने का लक्ष्य निर्धारित किया है? तो आपको पता ही होगा, हो जाएगा ऑप्शन बी नागालैंड। क्या हो जाएगा? नागालैंड आपका सही आंसर हो जाएगा। हाल ही में किस देश ने विदेशी मुद्रा संकट और बढ़ती खाद्य कीमतों के कारण खाद्य आपातकाल घोषित किया है? तो सही आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा, याद रखिएगा, आंसर आपका हो जाएगा श्रीलंका। क्या हो जाएगा? श्रीलंका। तो फ्रेंड्स आप सब लोग का यहाँ पे सौ क्वेश्चन समाप्त हो गया है। ये आपका सेकंड वीडियो था। अगर आप पूरा बुक का ही pdf download करना चाहते हो तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप पूरा बुक को ही डाउनलोड कर लीजिए और जितना आप रिवीजन कर सकते हैं उतना आप रिवीजन करते रहिए। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।